हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग इम्पॉसिबल के यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग UGC NET First paper में एग्जाम 2022 और 23 के पॉइंट ऑफ व्यू से सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी वाले यूनिट से, जिसको शॉर्ट में आईसीटी भी कहा जाता है और इसका फुल फॉर्म आप सभी को पता है। तो इस यूनिट के अंतर्गत आज के इस वीडियो में हम कंप्यूटर शब्द के जो फुल फॉर्म होते हैं, यानी कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे टर्म्स होते हैं, नेम होते हैं जिनको शॉर्ट में दे दिया जाता है और उसका फुल फॉर्म जो है आपसे पूछ लिया जाता है। और ऐसा कई सारा क्वेश्चन जो है आपसे ऑलरेडी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, चाहे मैचिंग वाले क्वेश्चन हैं वहां पर भी फुल फॉर्म आपको पूछ लिए जाते हैं और डायरेक्ट जो है शॉर्ट नेम आपको दे दिया जाता है और पूछा जाता है कि इसका फुल फॉर्म क्या है, इसका पूरा नाम क्या है, इस तरीके से देखने को आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर जितने भी इंपॉर्टेंट आपके फुल फॉर्म होंगे कंप्यूटर से रिलेटेड उनको मैं कवर कराने का प्रयास करूँगा। तो बस आपको करना क्या है कि वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखना है, ताकि जितने भी मैं ये फुल फॉर्म आपको बताऊं कंप्यूटर से रिलेटेड वो आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए। अगर कोई डाउट भी होता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछिएगा, मैं वहां पर भी आपको रिप्लाई करूंगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर इस स्लाइड में जो है आप देख सकते हैं कि मैंने एक टेबल बना रखा है और एक कॉलम में आपको शॉर्ट नेम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और दूसरे कॉलम में कंप्यूटर वर्ड फुल फॉर्म यानी कि शॉर्ट नेम के फुल फॉर्म क्या है वो आपको अगले कॉलम में दिखा गया, यानी कि ये ब्लू कलर से मैंने लिखा है और ब्लैक कलर से आपका शॉर्ट नेम है। तो कोई दिक्कत होगी तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, लेकिन मैं इसको ईजिली आपको क्लियर करते हुए चलूँगा, शॉर्ट नेम बताऊँगा और इसके फुल फॉर्म। देखिए यहाँ पर सबसे पहले अगर आपको देखने को मिल जाएगा शॉर्ट नेम में तो ए एल यू, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा उसे मैं इस तरीके से सर्कल बना दूंगा, उसे आपको ज़्यादा अगर नोट कर रहे हैं तो आप नोट कर सकते हैं और ज़्यादा आपको इसे याद करना है। ये पूछा भी जा चुका है कई बार एग्जाम में फुल फॉर्म, जैसे कि मैचिंग वाले क्वेश्चन में भी पूछ लिया जाता है या डायरेक्ट फुल फॉर्म भी। तो ए एल यू का फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस फुल फॉर्म को आपको याद रखना है। वैसे सभी रेलिवेंट है लेकिन कुछ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं जिनको आपको अपने दिमाग में याद रखना है। दूसरा है आपका A S C double I, इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये आपको याद रखना है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। American standard code for information interchange जो है इसका फुल फॉर्म होता है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, इन दोनों को आपको याद रखना है। उसके बाद से नेक्स्ट जो है आपका बेसिक है, तो इसका फुल फॉर्म होता है beginners all purpose symbolic instruction code. और उसके बाद से नीचे आपका बीसीडी है, तो इसका फुल फॉर्म होता है बाइनरी कोडेड डेसिमल। ये सारे फुल फॉर्म आपको याद करते हुए चलना है, अगर लिखना है तो आप लिख सकते हैं, अदरवाइज आप वीडियो को सेव करके जो है एक से दो बार तीन बार अगर आप देख भी लेते हैं, तीन बार अगर आप देख लेंगे तो मैक्सिमम फुल फॉर्म जो है आपको दिमाग में याद हो जाएंगे। और नेक्स्ट जो आपका यहाँ पर है कैड का है, तो इसका फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन, इसका फुल फॉर्म होता है, ये आपको याद रखना है। और नेक्स्ट जो है आपका सी डॉट, तो इसका फुल फॉर्म होता है centre for development of टेलीमेटिक्स जो इसका फुल फॉर्म होता है ये भी आपको याद रखना है। तो इस स्लाइड में जितने इंपॉर्टेंट आपके फुल फॉर्म है उनको मैंने कवर करा है, तो स्लाइड टू स्लाइड जितने भी इंपॉर्टेंट है वो आपको फुल फॉर्म देखने को मिलेंगे। तो आइए नेक्स्ट स्लाइड को हम देखते हैं। अब देखिए इस स्लाइड में जो और भी इंपॉर्टेंट आपके कंप्यूटर टर्म्स हैं जिनके फुल फॉर्म है उनको हम देखते हैं। तो इसमें जो है आपका क्लास है, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है computer literacy and study in school, इसका फुल फॉर्म होता है, ये भी आपको याद रखना है। फिर आपका नेक्स्ट जो है सी ओ एम ए एल है आपका, तो इसका जो फुल फॉर्म हो जाएगा कॉमन एल्गोरिदमिक लैंग्वेज जो है इसका फुल फॉर्म होता है। और नेक्स्ट जो है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है C P U, central processing unit, तो ये काफ़ी कॉमन है, तो इसका आई होप कि आप सभी को पता होगा क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा जो है वर्ड यूज भी होता है शॉर्ट टर्म, और ये कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, तो ये आपको याद होगा। तो इसका फुल फॉर्म है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, तो ये आपको याद रखना है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको मैं इससे सर्कल कर देता हूँ। अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो एक से दो बार रिवाइज करेंगे तो वो आपको याद हो जाएगा। अब इसके बाद से नेक्स्ट जो है आपका डी एन एस, तो इसका जो फुल फॉर्म होता है डोमेन नेम सिस्टम, ये भी आपको याद रखना है। फिर उसके बाद से डॉक्स, इसका फुल फॉर्म होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद से नेक्स्ट जो है डी टी पी, तो इसका फुल फॉर्म होता है डिस्क टॉप पब्लिशिंग, इसका फुल फॉर्म होता है। और नेक्स्ट जो है इसमें डी टी एस, तो इसका फुल फॉर्म होता है डाटा ट्रांसफॉर्मेशन सर्विस, जो इसका फुल फॉर्म होता है। और नेक्स्ट जो है इसमें एनिक, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे भी आपको याद रखना है। Electronic numerical integrator and computer जो है इसका फुल फॉर्म होता है, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो जो इंपॉर्टेंट है उसे मैं सर्कल में ऐसे अंडरलाइन कर रहा हूँ ताकि आप इसे याद रखेंगे। जो भी सर्कल में है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको तो याद रखना ही रखना है आपको, बाकी सबको भी याद रखना है, लेकिन इन पे खास ध्यान रहेगा ताकि एग्जाम में पूछा जाए तो आप आसानी के साथ इनका फुल फॉर्म बता सके। आइए अगली स्लाइड को देखते हैं। अब देखिए इस स्लाइड में जो है और भी आपके कुछ शॉर्ट फॉर्म है और उनके फुल फॉर्म है उसे हम देखते हैं। तो सबसे पहले इसमें है आपका एफ ए क्यू, इसका फुल फॉर्म होता है फ्रिक्वेंशियल आस्क्ड क्वेश्चन। और नेक्स्ट इसमें है आपका F L O P S, इसका जो फुल फॉर्म होता है floating point operation per second जो है इसका फुल फॉर्म होता है। और उसके बाद नेक्स्ट आपका यहाँ पर है एफ एस बी, तो इसका फुल फॉर्म होता है फ्रंट साइड बस, इसका फुल फॉर्म होता है। और नेक्स्ट जो इसमें है आपका एफ टी पी, तो इसका फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे भी आपको याद रखना है। और नेक्स्ट जो आपका है जी आई एफ, ये भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका भी फुल फॉर्म कई बार पूछा जा चुका है। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट जो है इसका फुल फॉर्म होगा, ये आपको याद रखना है। ये दोनों याद रखना है, एफ टी पी और जी आई एफ. फिर उसके बाद से नेक्स्ट जो आपका है एच डबल एल, तो इसका फुल फॉर्म होता है हाई लेवल लैंग्वेज, तो ये भी इंपॉर्टेंट है अपने आप में, तो ये भी याद रखना है। और एच टी एम एल आपको हमेशा याद रखना है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ये जितने भी मैं सर्कल बना रहा हूँ उसे आपको खास तौर से याद रखना है। फिर नेक्स्ट जो है आपका आई एस एच, तो इसका फुल फॉर्म होता है information सुपर हाईवे जो इसका फुल फॉर्म होता है। तो आइए हम अगले स्लाइड में बाकी के जो बचे आपके फुल फॉर्म है उनको भी देख लेते हैं। देखिए जो मैंने सर्कल बनाया उसको आप चाहो तो कॉपी पे लिख सकते हो और आई होप कि इसको दो तीन बार अगर आप रिवाइज भी करते हो तो ये आपके दिमाग में याद हो जाएगा। और जैसे ही मैं आपके सारे टॉपिक यूनिट वाइज कंप्लीट कराऊंगा उसके बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी कराऊंगा, कुछ नए क्वेश्चन भी मैं प्रयास करूंगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं उनको भी मैं कराऊंगा। तो ऐसा नहीं कि आपको मैं यूनिट वाइज सारे टॉपिक कवर कर रहा हूँ, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी मैं कराऊंगा। बस थोड़ा सा वेट करिए, मैं सारा कुछ कंटेंट तैयार कर रहा हूँ, आपको जल्द ही एक एक करके क्वेश्चन के भी वीडियो मिलने चालू हो जाएंगे। तो आइए अगले स्लाइड को देखते हैं। देखिए इसमें जो नेक्स्ट हमारा फुल फॉर्म है शॉर्ट नेम का वो है आई एस पी, इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ये भी इंपॉर्टेंट है अपने आप में। इसके बाद से नेक्स्ट है आपका के बी पी एस, तो ये आपको याद रखना है किलो बाइट्स पर सेकेंड जो है इसका फुल फॉर्म होता है, जो कि आपका एक इंटरनेट वाला जो स्पीड होता है के बी में आपका इस प्रकार से देता है। फिर आपका एम बी होता है, इसका फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है। मेगाबाइट होता है, ये किलोबाइट आपका होता है। ये मेगाबाइट जो है आपका किलोबाइट से बड़ा होता है, ये भी आपको याद रखना है। फिर एक आता है आपका जीबी इस प्रकार से, तो ये गीगाबाइट होता है, ये इससे भी बड़ा होता है। फिर एक आता है टीबी आपका टेराबाइट होता है, ये भी फॉर्म कई बार पूछा गया तो ये भी याद रखना है आपको। नेक्स्ट आपका इसमें लैन, ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लोकल एरिया नेटवर्क। इसके बाद से नेक्स्ट है आपका यहाँ पर एलडीयू यानी लिक्विड डिस्प्ले यूनिट जो है इसका फुल फॉर्म होता है। और नेक्स्ट जो आपका है यहाँ पर एल आई एस पी, इसका फुल फॉर्म होता है लिस्ट प्रोसेसिंग। और यहाँ पर ट्रिपल एल इसका फुल फॉर्म होता है लो लेवल लैंग्वेज। ये कंप्यूटर टर्म्स है, इसका और भी कुछ फुल फॉर्म हो सकता है, लेकिन आपसे इस यूनिट से कंप्यूटर टर्म से पूछा जाए तो यही फुल फॉर्म आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो है आपका इसमें एम आई सी आर, तो इसका फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, इसका फुल फॉर्म होता है। आ, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा। और इसके बाद नेक्स्ट है आपका एम आई पी एस, तो इसका फुल फॉर्म होता है मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड जो है इसका फुल फॉर्म होता है। तो आइए जो नेक्स्ट स्लाइड में बाकी के बचे आपके फुल फॉर्म से उन्हें भी हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट फुल फॉर्म है वो है आपका मॉडेम, तो इसका फुल फॉर्म है मॉड्यूलेटर जो है डीमॉड्यूलेटर जो है इसका फुल फॉर्म होगा मॉडेम का, ये भी इंपॉर्टेंट है आपका। फिर उसके बाद नेक्स्ट है आपका एम ओ पी एस, इसका फुल फॉर्म होता है millions of operation per second. और नेक्स्ट जो है आपका एम पी ई जी, तो इसका फुल फॉर्म होता है मोशन पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप जो है इसका फुल फॉर्म होता है। और नेक्स्ट जो है आपका एन एफ एस, तो इसका फुल फॉर्म होता है नेटवर्क फाइल सिस्टम। और नेक्स्ट इसमें है आपका N I C N E T, तो इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल information सेंटर नेटवर्क, ये होता है। और नेक्स्ट है आपका डबल एन टी पी, तो इसका फुल फॉर्म होता है नेटवर्क न्यूज ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है। और ओ एम आर ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये है ऑप्टिकल मार्क रीडर जो इसका फुल फॉर्म होता है। और नेक्स्ट है आपका पी सी डॉस, तो इसका फुल फॉर्म होता है personal computer disk operating system, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे भी आपको याद रखना है। आइए जो अगला हमारा फुल फॉर्म्स है उसे भी देखते हैं। देखिए इसमें हमारा जो नेक्स्ट फुल फॉर्म है ट्रिपल पी, तो इसका फुल फॉर्म होता है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल, ये भी इंपॉर्टेंट, इसे भी याद रखिएगा आप। रैम का फुल फॉर्म आई होप आप सभी को पता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका। और रोम भी आपको याद होगा, रीड ओनली मेमोरी, क्योंकि ये भी क्वेश्चन में कई बार पूछा जा चुका है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है आपका आरपीजी, इसका फुल फॉर्म होता है रिपोर्ट प्रोग्राम जो है जनरेटर, इसका फुल फॉर्म होता है। फिर नेक्स्ट है आपका एस एल I P, तो इसका फुल फॉर्म होता है सीरियल लाइन इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है इसका फुल फॉर्म होता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है एस एम I L, तो इसका फुल फॉर्म होता है, तो इसका फुल फॉर्म है सिंक्रोनाइज मल्टीमीडिया इंटीग्रेशन लैंग्वेज जो है इसका फुल फॉर्म होता है। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो है आपका एस एम टी पी, तो इसका फुल फॉर्म होता है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट आपका यहाँ पर है S N O B O L, तो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा आपका स्ट्रिंग ओरिएंटेड सिंबॉलिक लैंग्वेज, इसका फुल फॉर्म आपका हो जाएगा। आइए अगले स्लाइड को यहाँ पर हम देखते हैं। अब देखिए ये हमारा लास्ट स्लाइड है। इस स्लाइड में जितने भी मैं आपको फुल फॉर्म बताऊंगा कुछ बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, तो उसे आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट जो हमारा है टीसीपी, तो इसका फुल फॉर्म है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद यूआरएल है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ये कई बार ये भी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। फिर आपका है वी डी यू, इसका फुल फॉर्म होता है विजुअल डिस्प्ले यूनिट होता है। फिर उसके बाद से नेक्स्ट है आपका भी एल एस I, इसका फुल फॉर्म होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, इसका फुल फॉर्म होता है। फिर नेक्स्ट है डब्ल्यू ए I S, इसका फुल फॉर्म होता है वाइड एरिया information सर्विस। उसके बाद से आपका वैन होता है, जैसे कि LAN local area network, WAN आपका होता है वाइड एरिया नेटवर्क। इसके बारे में मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से जो टॉपिक मैंने नेटवर्क वाला आपको कराया था वहाँ पर अच्छे तरीके से समझाया था, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट है आपका डब्ल्यू डब्ल्यू, जो ट्रिपल डब्ल्यू होता है वर्ल्ड वाइड वेब। तो ये इसमें चार जो आपके फुल फॉर्म है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आपको याद रखना है। और भी कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारे शॉर्ट टर्म्स हैं जिनके फुल फॉर्म्स हैं, अगर आपके लिए सफिशिएंट नहीं है तो आप बताइएगा, मैं और भी सारे शॉर्ट फॉर्म आपको करा दूंगा। लेकिन यहाँ पर मैंने कम से कम 20 या 25 ऐसे आपके शॉर्ट टर्म्स कंप्यूटर के बारे में बताएं जो कि ऑलरेडी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं और यहाँ से एक आध बार और आपसे पूछ ले जाएंगे। जैसे यू आर एल हो गया आपका, डब्ल्यू डब्ल्यू ट्रिपल ये डब्ल्यू वाला हो गया, वैन हो गया, लैन हो गया, सी पी यू हो गया, इसके साथ ही साथ और भी एनिक के बारे में, तो कई सारे ऐसे शॉर्ट टर्म मैंने आपको बताया जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ये शॉर्ट फॉर्म और फुल फॉर्म वाला जो आपका टर्म्स कंप्यूटर से रिलेटेड था वो कंप्लीट होता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो का सेशन आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और यहाँ पर जो है आईसीटी वाला जो आपका यूनिट है information and communication technology वाला, वो आपका पूरा कंप्लीट होता है। मैंने काफ़ी डिटेल में सारा कुछ कराया है और अदरवाइज़ कुछ छूट भी जाता है इस यूनिट से तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, वो मैं आपको क्लियर करा दूंगा या उस टॉपिक को मैं अच्छे तरीके से करा दूंगा। अब बस छूट तो यही बस रहा है कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है और जो प्रैक्टिस सेट क्वेश्चन है वही आपका यूनिट वाइज छूट रहा है, तो उसको मैं जल्द ही आपको कराऊंगा। मैं उस पर काम कर रहा हूँ, क्वेश्चन टाइप कर रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी कुछ समय लगता है क्वेश्चन को टाइप करने में। ऐसे ही तो सारा कुछ बन नहीं जाता है, टाइपिंग करना पड़ता है, उसको सारा कुछ क्वेश्चन को अरेंज करना पड़ता है, ऑप्शन, फिर इस तरीके से तब जाके मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो काफ़ी समय लगता है, जल्द ही आपको देखने को मिलेगा। और उम्मीद करता हूँ कि वीडियो का सेशन आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक करके जो है हमें अप्रिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि हम आपके लिए कंटिन्यूअस जो है निस्वार्थ भाव कह सकते हैं। इस तरीके से हम जो है आपके लिए मेहनत करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे कंटेंट लाने का प्रयास करते हैं। और इसके साथ ही साथ हम आपसे सजेशन भी जो है आप देख सकते हैं वीडियो के लास्ट में मांगते हैं कि अगर कोई प्रॉब्लम है वीडियो से रिलेटेड या कंटेंट से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बताइए, ताकि हम कंटेंट को और इन्हेंस कर सकें, बेहतर कर सकें, जिससे और भी अच्छे तरीके से आपको लाभ मिल सके। जो आपने टारगेट सेट किया एग्जाम को क्रैक करने के लिए, वो आपका एग्जाम क्रैक हो सके और आप अपने एग्जाम में सफल हो सकें। तो अगर कोई दिक्कत है तो उसके बारे में भी बताइए, क्योंकि ऐसा तो है नहीं हम अपने तरफ से परफेक्ट तो कोशिश करते हैं कि सारा कुछ कंटेंट बेहतर रहे, लेकिन उसके बाद भी अगर आप चाहो तो सजेशन दे सकते हो कि और भी बेहतर कंटेंट हम बना सके। तो वीडियो को लाइक करके हमें अप्रिशिएट कर सके, इससे हमें मोटिवेशन बना रहता है और इसके साथ ही साथ लगता है कि वीडियो इंपॉर्टेंट है तो आप वीडियो को शेयर कर सकते हैं मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इस वीडियो से लाभ मिल सके। और चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करिए और उसके बगल में ये जो बेल आइकन का बटन होता है इस प्रकार से घंटी का, उसे आपको दबा लेना है। तभी इस चैनल पे जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होती हैं, चाहे किसी भी न्यूज़ से रिलेटेड है, एग्जाम रिलेटेड अपडेट है, वो सारा कुछ जो है आपको अच्छे तरीके से इस नोटिफिकेशन के माध्यम से मिल जाएगा और आप हमेशा अप टू डेट रहेंगे। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए यूनिट के साथ और बहुत बेहतरीन क्लास आपको नए यूनिट में भी मिलेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।